क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपके फ़ोन में सिम कार्ड ना हो तो आप इंटरनेट का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? लेकिन जल्द ही ये बात सच हो सकती है, जब बिना सिम कार्ड या इंटरनेट कनेक्शन से आप वीडियो स्ट्रीम कर सकेंगे। ये मुमकिन हो पाएगा डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी के माध्यम से। सूचना एवं प्रसारण सचिव अपूर्व चंद्रा ने एक सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि घरेलू डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी का जल्द ही ट्रायल होने वाला है भारत में, जिसकी शुरुआत भारत के उन्नीस शहरों से होगी। चंद्रा ने यह भी कहा कि वीडियो ट्रैफिक का 25 से 30 प्रतिशत डायरेक्ट टू मोबाइल पर शिफ्ट होने से 5G नेटवर्क की रुकावट दूर हो जाएगी, जिससे देश के डिजिटल विकास में तेजी आएगी और क्रांति की तरह भी इसको देखा जाएगा। इससे करोड़ों की संख्या में लोगों को फायदा होगा। पिछले साल डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी का परीक्षण करने के लिए परीक्षण परियोजना बंगलुरु, कर्तव्य पथ और नोएडा में चलाई गई थी। चंद्रा ने कहा कि डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी उन घरों तक पहुंचेगी जहां अभी तक टीवी नहीं पहुंच पाया है, जो एक बहुत बड़ी बात होने वाली है। यह संख्या करीब आठ से नौ करोड़ की है। भारत में करीब 280 मिलियन घर हैं, जिनमें से सिर्फ 190 मिलियन लोगों के घरों में ही टीवी है। चंद्रा ने यह भी कहा कि देश में 80 करोड़ स्मार्टफोन हैं और उपभोक्ताओं द्वारा एक्सेस की जाने वाली प्रतिशत की अगर हम बात करें तो 60 प्रतिशत से ज़्यादा लोग वीडियो फॉर्मेट पर विश्वास करते हैं। चंद्रा ने यह भी कहा, ज़्यादा वीडियो लोड होने की वजह से नेटवर्क स्लो हो जाता है और डिवाइस बफरिंग करने लगता है। आधा ट्रैफिक अगर डायरेक्ट टू मोबाइल पर शिफ्ट हो जाएगा तो सुचारू रूप से ये एक सर्विस जो है वो काम कर पाएगी। हालांकि ये सर्विस फ्री मिलेगी या इसका चार्ज होगा, इसके बारे में भी पर्याप्त जानकारी नहीं है। सरकार टीवी कंटेंट को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रही है और इसको एक बड़ा माध्यम माना जा रहा है। सरकार इससे शिक्षा और इमरजेंसी सेवाओं का प्रसारण करना चाहती है। हालांकि इससे एक ये सवाल भी उठता है कि मोबाइल ऑपरेटर इसका विरोध कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट टू मोबाइल टेक्नोलॉजी से उनका डाटा रेवेन्यू प्रभावित होना तय है। उनका अस्सी प्रतिशत ट्रैफिक जो है वो वीडियो से आता है। हालांकि ये काम कैसे करेगा ये भी बड़ा सवाल है। चलिए आपको जवाब देते हैं। ये ब्रॉडबैंड और ब्रॉडकास्ट का मिक्सचर होगा। मोबाइल पर जिस टेक्नोलॉजी से एफएम रेडियो प्रसारित होता है, डायरेक्ट टू मोबाइल वैसा ही है। फ़ोन में लगा रिसीवर रेडियो फ्रिक्वेंसी पकड़ेगा। इसमें 526 से पाँच सौ बयासी मेगाहर्ट्ज़ बैंड का प्रयोग करने की तैयारी है। इस बैंड का उपयोग अभी टीवी ट्रांसमीटर के लिए होता है। इस तकनीक की मदद से जिस तरह आप बिना इंटरनेट के घर पर टीवी चैनलों का आनंद लेते हैं, ठीक वैसे ही मोबाइल फ़ोन पर भी ले सकेंगे। बहुत ही कम दाम पर ओटीटी कंटेंट भी आपको देखने को मिलेगा, वो भी बिना डाटा पैक के। ये टेक्नोलॉजी डायरेक्ट टू मोबाइल की वजह से संभव होने वाला है, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर अब अलग-अलग प्रतिक्रियाओं का दौर शुरू हो चुका है।